चलिए बजिंग स्टॉक खास पेशकश हमारी, इसमें हम बात करते हैं खबरों वाले शेयरों की। खबरों के चलते जहां देखने को मिलता है एक्शन, क्या होना चाहिए आपका रिएक्शन ये बताएंगे संतोष जी, खबर बताएंगे हम और क्या निर्णय लेना है ये तय करेंगे आप। तो एक एक करके जरा कंपनी को लेकर के आते हैं स्क्रीन पर और फिर करते हैं उसका विश्लेषण। सबसे पहले तेजस लेकर के आते हैं और तेजस में आज काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिल रही है और कारण क्या है कि कंपनी करीब करीब साढ़े ग्यारह करोड़ के घाटे के मुकाबले अब आ गई है मुनाफे में और मुनाफा भी छोटा मोटा नहीं, एक सौ सैंतालीस करोड़ के आसपास का मुनाफा कंपनी ने दर्ज किया है। आय में भी हमने देखा कि तीन सौ तिरालीस परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिली है और ये रही है तेरह सौ छब्बीस दशमलव आठ आठ करोड़ के आसपास। चौथी तिमाही में कंपनी की ऑर्डर बुक काफ़ी अच्छी रही है। सिर्फ एक तिमाही में आठ हज़ार दो सौ इक्कीस करोड़ रुपए की ऑर्डर बुक यहाँ पर देखने को मिली है चौथी तिमाही के अंदर। और पीएलआई के तहत चौथी तिमाही में कंपनी को इंसेंटिव भी मिला है सरकार की तरफ से और वो मिला है बत्तीस दशमलव छः छः करोड़ रुपए का। इन्हीं तमाम खबरों के चलते जो है शेयर में मोमेंटम बना हुआ था, नतीजों से पहले ही मोमेंटम बनना शुरू हो गया था। पांच कारोबारी सत्र में करीब अड़तीस परसेंट की तेजी यहाँ पर देखने को मिली है और आज भी हम देख रहे हैं दस फीसद से ज़्यादा की मजबूती, बल्कि एक तरीके से अट्ठारह परसेंट के आसपास की मजबूती जो है यहाँ पर देखने को मिल रही थी जब ये खबर हमने बनाई थी। और अभी की बात करें तो जो भाव देखने को मिल रहा है एक बार फिर से अपर सर्किट लग चुका है बीस परसेंट का। तो पहले भी लगा था, उसके बाद फिर से अपर सर्किट लगता हुआ दिखाई दे रहा। क्या शानदार मूव यहाँ पर है सर। Tejas Network, शानदार नतीजे, शानदार चाल, एक महीने के अंदर बासठ परसेंट का रिटर्न, आपकी सलाह?
देखिए, ब- काफ़ी दिनों के बाद जो है कंपनी में मतलब अच्छे दिन लौटे हैं मुझे लग रहा है इसके, और काफ़ी रेवेन्यू में देख लें, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मतलब चौतरफा ग्रोथ देखने को मिली है, जो कि काफ़ी दिनों से नदारत थी और कभी कंपनी माइनस में कभी प्लस में ये चीज़ है। और लेकिन वैल्यूएशन के लिहाज से भी देखेंगे तो अभी भी कंपनी लग रही है कि वैल्यूएशन ज़्यादा है, लेकिन ऑर्डर बुक को अगर आप देख लें तो वो काफ़ी बढ़िया ऑर्डर बुक दिख रही है। और ऑर्डर बुक अगर एग्जीक्यूट करती है इन अ सिमिलर वे जो कि आ, इस क्वार्टर में कंपनी ने किया है, तो then मुझे लगता है कि जो स्टॉक जो पी है, जो भी वैल्यूएशन दिख रहा है वो काफ़ी कम होगा। लेकिन again at the same time काफ़ी बड़े वैल्यूएशन है, 300 times price to earning multiple पे दिख रहा है स्टॉक, और रिटर्न ऑन इक्विटी अभी तक नहीं है, मतलब सारी चीज़ें फ्यूचर में हैं, तो इस प्राइस पर तो मैं नहीं देखना चाहूँगा, लेकिन कभी भी अगर सब्सटैंशियल करेक्शन हो तो देखूंगा। और ये टाटा की कंपनी हो चुकी है, आपको ध्यान रखना चाहिए।
ठीक, चलिए तो ये राय निकल करके आती हुई और इस बीच चलते हैं अगली कंपनी को लेकर के आते हैं और वो है Hatsun Agro. यहाँ पर जो है क्या कुछ आंकड़े कह रहे हैं वो ज़रा देख लेते हैं। यहाँ पर भी नतीजों का सीजन है तो ज़्यादातर जो है नतीजों की ही बात करेंगे। चौथी तिमाही मुनाफा यहाँ पर डबल हो गया है, एक सौ आठ दशमलव सात छः करोड़ रुपए बढ़ा है और ये रहा है बावन दशमलव एक छः करोड़ रुपए। वहीं कंपनी की आय पे नज़र डालें तो वो हम बताएंगे आपको, लेकिन पहले ज़रा एबिटा देख लीजिए। इसमें काफ़ी अच्छा इजाफा देखने को मिला है, करीब सैंतालीस परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी देखने को मिली और ये रही है दो सौ इकतीस दशमलव सात सात करोड़ रुपए। कंपनी की अगर हम पूरे साल भर के मुनाफे की बात करें तो उसमें सवा इकसठ परसेंट का इजाफा देखने को मिला है और वो रहा है दो सौ सड़सठ दशमलव दो नौ करोड़ रुपए। ये शानदार नतीजे रहे हैं। नतीजों का असर भी देखने को मिल रहा है कि आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ ने अब रेटिंग को होल्ड से बढ़ा करके बाय रेटिंग कर दी है और जो कंपनी के ऊपर लक्ष्य है उसको बढ़ा करके कर दिया है ग्यारह सौ नब्बे रुपये प्रति शेयर। और उसी के चलते ये तमाम सकारात्मक चीज़ें हुई है। Hatsun Agro के शेयर में काफ़ी शानदार मजबूती यहाँ पर देखने को मिल रही है। करीब करीब दस परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही थी जब हमने ये खबर बनाई थी और अब ये तेज़ी और बढ़ गई है सवा बारह परसेंट के आसपास। ग्यारह सौ नब्बे का टारगेट दिया था, ग्यारह सौ तिरपन तो अभी हो गया है। क्या शानदार रैली है। सर, क्या सलाह रहेगी Hatsun Agro? शानदार नतीजे, डबल हो गया है मुनाफा सर, आपकी राय क्या होगी?
देखिए, मुनाफा डेफिनेटली अगर आप साल दर साल देखेंगे तो डबल हुआ है, लेकिन अगर आप प्रीवियस क्वार्टर से देखेंगे तो प्रीवियस क्वार्टर सत्तावन करोड़ था जो कि अब बावन करोड़ रुपए के करीब हुआ है। तो अ, मतलब अ, पूरी तरह से मैं बहुत ज़्यादा उद्वेलित नहीं हूँ इस काउंटर को लेकर, क्योंकि वैल्यूएशन थोड़े महंगे हैं और स्टॉक जो है अ, उसमें अब काफ़ी दिनों के सेडेटिव मूव के बाद करेक्शन था, तकरीबन आप समझें कि बारह सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये तक, और अचानक से इसमें मूव आए हैं। तो ग्यारह सौ पचास का ध्यान रखें, अगर आपके पास स्टॉक है तो वो काफ़ी बड़ा रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। अ, लेकिन मैं इन स्तरों पर नहीं, अ, कभी भी करेक्शन अगर होता है तब मैं देखना चाहूँगा, अ, क्योंकि वैल्यूएशन थोड़े महंगे दिखते हैं 95 टाइम्स, और फ्यूचर में उतनी अर्निंग ग्रोथ नहीं दिखती है। हाँ, एक सरप्राइज जरूर रहा है इनको लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में, क्योंकि ये थोड़े से सीजनल होते हैं, अ, दूध का जो कारोबार होता है, क्योंकि गर्मियों के दिनों में आपकी मार्जिन शायद कम हो जाती है, दूध कम निकलते हैं, हाँ, तो, अ, वो सारी चीज़ें रहती हैं, तो उसके कारण जो है एक सरप्राइज है मार्केट को, लेकिन वैल्यूएशन बहुत महंगे हैं।
वैल्यूएशन बहुत महंगे हैं यहाँ पर। इस बीच श्वेता कमाल फौजी डॉट वाइफ डॉट एटीन के नाम से अपनी आईडी बनाई गई है और कह रही हैं please help me save my life. Ma'am, जो सवाल हो, जो समस्या हो वो आप लिखें, अगर हमारे माध्यम से कुछ मदद हो पाएगी तो निश्चित हम करना चाहेंगे। आ, लेकिन जो है आ, अपनी बातों को आप स्पष्ट रूप से रखिए। खैर, कोई समस्या हो तो बताइए, जो अगर जो हमारे माध्यम से सॉल्व हो सकती हो, खासतौर से शेयरों से जुड़ा सवाल हो या कोई ऐसी समस्या जो आपको लगता है कि हमको इस मंच से उठानी चाहिए तो। चलिए इस बीच आगे बढ़ते हैं और अगली कंपनी लेकर के आते हैं स्क्रीन पर। और अगली कंपनी जिस पर हम बातचीत करने जा रहे हैं वो है inox Wind. Inox Wind पे आज अच्छी खबर आई। खबर आई, आई कि कंपनी 25 अप्रैल को कर रही है बोर्ड बैठक और बोर्ड बैठक में कंपनी बोनस देने पर विचार कर रही है और इस पर फैसला भी संभव है। और इसी खबर के चलते हम देख रहे हैं कि कंपनी के शेयर में आज अच्छा मोमेंटम बन, बनता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि हाल ही में कंपनी को 19 अप्रैल को ही, दो दिन पहले ही कंपनी को 210 मेगावाट का विंड टरबाइन जनरेटर का भी ऑर्डर मिलता हुआ दिखाई दिया था। तो इन्हीं सब खबरों के चलते आज हम देख रहे हैं कि दो फीसद से ज़्यादा की तेज़ी जो है वो inox Wind के अंदर देखने को आ, मिल रही है। और अभी अगर देखें तो दो परसेंट के आसपास की मजबूती ही अभी भी देखने को मिल रही है। हालांकि शुरुआत अच्छी हुई थी लेकिन अब घटते घटते दो परसेंट के आसपास रह गई तेज़ी।
603, 604 के आसपास चल रहा है। सर, inox Wind का के ऊपर आपकी राय जानना चाहेंगे। बोनस की घोषणा 25 अप्रैल को कंपनी कर सकती है, इस तरह की बातें सामने निकल करके आ रही है। आ, ये ऊपर जाता है फिर थोड़ी सी रुकावट वहाँ आती है, आप कैसे देख रहे हैं सर? आ, अभी इन लेवल्स पे क्या करना चाहिए?
देखिए, inox Wind चूंकि सरकार का रिन्यूएबल पर फोकस है तो कंपनी को जो है फ्यूचर आउटलुक काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन एट the same time अगर आप कंपनी को देखें नंबर्स के लिहाज से तो काफ़ी डिस्मल परफॉर्मेंस रहे हैं लास्ट के तीन चार सालों में। और टीटीएम बेसिस पर कंपनी ने मुनाफा ऑपरेटिंग बेसिस पे केवल कमाया है, नेट बेसिस पे अभी भी 209 करोड़ का नुकसान है कंपनी को। और मैं बहुत आश्चर्यचकित हूँ कि कंपनी इतने सब नुकसान के बावजूद और जहाँ पर कि बोरोइंग्स भी है कंपनी की सत्ताईस सौ करोड़ की, बावजूद उसके कंपनी एक बोनस शेयर का अनाउंसमेंट करने जा रही है और कंपनी ने अनाउंस भी कर दिया है एक्सचेंजेस पर कि ये उस पर विचार करेगी। आ, मुझे लगता है कि ज़्यादा उससे ज़्यादा अच्छा होता है, बेहतर कि कंपनी अपने बिजनेस पर फोकस कर कर उसको एक्सपैंड करने की बात करती और वहाँ पर कुछ करती, लेकिन उन्होंने बोनस शेयर पर विचार करने की बात कही है। तो मैं तो मतलब स्तब्ध हूँ कि ऐसा क्यों आया, आ, क्योंकि अगर आप फाइनेंशियल्स देखेंगे तो that is not in a good shape. हाँ, अपॉर्चुनिटी साइज केवल काफ़ी ज़्यादा है, उस लिहाज से इन स्तरों पर तो मैं एकदम नहीं देखना चाहूँगा। एकदम सब्सटैंशियल करेक्शन होता है ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट, तभी मैं इसमें देखना चाहूँगा।
ठीक, ये राय निकल करके आती हुई। और फिर अब जरा अगले आगे बढ़ते हैं और अगली कंपनी का रुख करते हैं और देखते हैं वहाँ पर किस तरीके की खबरें निकल करके आ रही है। इंद्रप्रस्थ मेडिकल की बात करना चाहेंगे अब जरा। इंद्रप्रस्थ मेडिकल कॉर्पोरेशन पे खबर ये है कि क्वांट स्मॉल कैप फंड ने यहाँ पर कंपनी के अंदर जो है हिस्सा खरीदा है और कंपनी के अंदर आपको बता दें दो सौ उनचास दशमलव पाँच नौ रुपये के भाव पर करीब साढ़े पाँच लाख शेयर खरीदे गए हैं और ये साढ़े पाँच लाख का मतलब हुआ कि शून्य दशमलव छः फीसद हिस्सेदारी खरीदी गई है, जिसके माध्यम से कंपनी के में तेरह दशमलव सात दो करोड़ रुपए निवेश किए गए हैं। और इस हिस्सा खरीद के चलते कंपनी के शेयर में सुबह के सत्र में हम देख रहे थे पाँच परसेंट से ज़्यादा की मजबूती देखने को मिल रही थी। और अब ये जो तेज़ी है वो उस पर अगर हम नज़र डालें कि क्या स्थिति देखने को मिल रही है तो वो देखने को मिल रही है साढ़े पाँच परसेंट की मजबूती, दो सौ अट्ठावन रुपये सत्तर पैसे का भाव यहाँ पर इंद्रप्रस्थ मेडिकल कॉरपोरेशन के अंदर आ, देख दिखाई दे रहा है। पिछले पाँच कारोबारी सत्र में करीब पंद्रह परसेंट से ज़्यादा की रैली यहाँ पर ऑलरेडी आ चुकी है। ये चार्ट आप देख सकते हैं कि यहाँ पर किस तरीके का शानदार मूव देखने को मिल रहा है। एक महीने के अंदर सर बावन परसेंट चल चुका है इंद्रप्रस्थ मेडिकल का शेयर। अभी क्या करना चाहिए सर, ये प्रॉफिट बुक करने का टाइम है या ये मोमेंटम अभी कंटिन्यू होता देख रहे हैं आप?
अ, मुझे लगता है कि थोड़ा और होल्ड करना चाहिए अगर आपके पास है तो, मोमेंटम शायद कंटिन्यू रहे, क्योंकि अ, अगर नंबर्स के लिहाज से अगर आप देखेंगे विपुल जी तो ये इन दिनों काफ़ी अच्छे नंबर्स कंपनी ने पोस्ट किए हैं और मैं देख पा रहा हूँ कि कंपनी जो है वो one of the cheapest company by price to earning ratio पर अगर आप देखें तो पूरे सेक्टर में बहुत सबसे कम दिख रहा है इनका। रिटर्न ऑन इक्विटी काफ़ी सुपीरियर है, पच्चीस टका के आसपास है। सबसे बड़ी चीज़ जो है वो डेट नहीं है कंपनी पर, साढ़े चार करोड़ के आसपास का डेट है। और अगर कैश देखें कंपनी के पास 207 करोड़ है। ये तमाम चीज़ें दर्शाती हैं कि काफ़ी अच्छा कंपनी का जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस रहा है। उस लिहाज से मुझे लगता है कि डेफिनेटली जो है इसमें आने वाले टाइम पे और रनअप हो सकता है, तो गिरावट में जरूर देखें।
ठीक, इस बीच जो है आगे बढ़ते हैं और ITI पे ज़रा बातचीत कर लेते हैं। और ITI पे कुछ एक सवाल भी हमारे दर्शकों के आए थे, तो जो लोग भी हैं उनका नाम भले ना हम मेंशन कर पाएँ, लेकिन सवाल जो है आपके शेयर पे डिस्कशन हो जा रहा है। आपको बता दें कि यहाँ पे खबर तो कोई नहीं है, लेकिन जो मोमेंटम यहाँ बनता हुआ दिखाई दे रहा था इसको अवॉइड करना नहीं चाह रहे थे। ऐसे ही स्थिति टीटीएमएल में भी देखने को मिल रही थी, लेकिन उसको बदिंग में ले नहीं सकते थे, कोई कहीं दूर दूर तक कोई खबर नहीं दिखाई दे रही थी। अब ITI पे लगातार दूसरे दिन आपको बता दें कि तेज़ी देखने को मिल रही है। पिछले पाँच कारोबारी सत्र में 20 परसेंट से ज़्यादा की रैली यहाँ पर ऑलरेडी आ चुकी है और पिछले एक साल के अंदर 225 परसेंट का रिटर्न यहाँ पर आता हुआ दिखाई दिया है। टेक्निकली चार्ट पे कैसा लग रहा है ये संतोष जी से थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। और आज भी 9 परसेंट के आसपास की मजबूती जब मैं खबर लिख रहा था तब देखने को मिल रही थी, और अभी अगर देखें कि क्या स्थिति देखने को मिल रही है तो अभी भी 9 परसेंट के आसपास की मजबूती बनी हुई है। आ, सर, क्या कुछ कुछ डेवलपमेंट दिखाई दे रहा है? क्या कोई तकनीकी रूप से बाजार चार्ट्स पे कैसा दिखाई दे रहा है? ओवरऑल इस कंपनी पे आपका व्यू क्या है? क्योंकि पिछले कुछ दिनों में काफ़ी अच्छा वॉल्यूम के साथ मोमेंटम बनता हुआ दिखाई दे रहा है।
देखिए, मुझे लगता है कि कुछ कंपनियां जो कि बाजार को बाजार काफ़ी पसंद करता है उनको, लेकिन उनके नंबर्स दूर दूर तक सपोर्टिव नहीं रहते हैं। नंबर्स इन सेंस कि उनके जो अर्निंग्स आती हैं वो नंबर्स कहीं भी सपोर्टिव नहीं हैं। जैसे भेल है, आप कह लें ITI है, टीटीएमएल है, ये बाजार को काफ़ी पसंद है क्योंकि इस इन सारे स्टॉक्स में स्टॉक मूवमेंट जो है बहुत अच्छा रहता है और उनको रिटर्न शायद देता होगा, इसलिए जो है पसंद है। लेकिन नंबर्स एकदम सपोर्टिव नहीं है कि मैं आपको सलाह दूं। हाँ, टेक्निकली ज़रूर ये मुझे लग रहा है कि एक ब्रेकआउट जैसी स्थिति हुई है और ब्रेकआउट के बाद इसमें जो मूव हुए हैं तकरीबन जो है आ, वो लेकिन अपने टारगेट भी अचीव कर लिया 300 के आसपास का। तो अगर आपके पास है तो दो सौ पचासी रुपये के नीचे का एक स्टॉप लॉस बना के बने रह सकते हैं, अदरवाइज फंडामेंटल पे वो कोई भी रोजी पिक्चर्स नहीं दिख रही।
चलिए, तो ये बात हो गई ITI को लेकर के, और अब बात करते हैं बाजार के दिग्गज, जी हाँ, Reliance Industries की। नतीजे आए हैं, नतीजे कैसे रहे हैं जरा लेकर के आइए स्क्रीन पर। कंपनी का जो मुनाफा है उसमें एक दशमलव आठ शून्य फीसद की गिरावट देखने को मिली है और ये रहे रहा है घटने के बाद अट्ठारह हज़ार नौ सौ इक्यावन करोड़ रुपए। कंपनी की अगर हम आय पे बात कर लें, कंपनी की बाकी चीज़ों पे ज़रा इसको आगे बढ़ाइए ताकि जो है आय में सवा ग्यारह परसेंट के आसपास की बढ़त देखने को मिली है। सारे फिगर वाई ओ आई हैं, पिछले साल के मुकाबले ही हैं।
इसके अलावा एबिटा की अगर बात करें तो उसमें सवा चौदह परसेंट की बढ़त देखने को मिली है, ये रहा है सैंतालीस हज़ार एक सौ पचास करोड़ रुपए के आसपास। तो ये नतीजे यहाँ पर देखने को मिले हैं, लेकिन मुनाफा घटने के बावजूद जो है कंपनी की तरफ से जो है वो दस रुपये प्रति शेयर का जो डिविडेंड जो है कंपनी की तरफ से घोषित किया गया है। लेकिन मुनाफा घटने के बावजूद हम देख रहे हैं कि कई सारे ब्रोकरेज हाउसेज ने अपनी रेटिंग जो है वो शेयर के ऊपर बढ़ाई है और उसमें सिर्फ राष्ट्रीय नहीं अंतर्राष्ट्रीय कई सारे ब्रोकरेज हाउसेज हैं। ज़रा स्क्रीन पर लेकर के आइए ज़रा। मॉर्गन स्टैनले ने ओवरवेट रेटिंग कर दी है और इसके साथ लक्ष्य को कर दिया है तीन हज़ार छियालीस रुपये। इसके अलावा जेफरीज ने तैंतीस सौ अस्सी रुपये बाय रेटिंग की दी है, यहाँ पर ओवरवेट के बजाय इन्होंने बाय किया है। गोल्डमैन सैक्स ने बाय रेटिंग दी है और ये चौंतीस सौ पैंतीस रुपये का लक्ष्य यहाँ पर दिया गया है। तो सर मुनाफा घटा है, शेयर में सुस्ती है, लेकिन तमाम बड़े ब्रोकरेज हाउसेस की तरफ से, अंतर्राष्ट्रीय जो रेटिंग एजेंसियां हैं उनकी तरफ से रेटिंग्स में जो है वो इजाफा किया गया है, लक्ष्य में बढ़ोतरी की गई है। आप रिलायंस के नतीजों को आपने कल कैसे पढ़ा सर?
ठीक है, रिलायंस में मुझे भी लगा कि जो है मोमेंटम काफ़ी ख़राब हुआ है इस क्वार्टर में बेसिकली, और कोई नंबर बहुत ज़्यादा उतने अच्छे दिखे नहीं हैं। ये चीज़ें जो भी हैं रिलायंस के ऊपर जो आपको दिख रहा है ब्रोकरेजेस हाउस दे रहे हैं, वो हो सकता है कि आफ्टर इलेक्शन जियो में कुछ प्राइस बढ़ने की बात शायद सुन रहा हूँ मैं कि जो आरपू उनका एक सौ इक्यासी रुपये है वो शायद बढ़ जाएगा, तो उससे प्रॉफिटेबिलिटी कंपनी की बढ़ सकती है, ये एक है। और उनका जो ओटीसी बिजनेस था इस क्वार्टर में ठीक किया है, जो कि पहले नहीं कर रहा था, बहुत बड़ा पाई था, लेकिन आ, कुछ दिनों से वो उतना अच्छा नहीं कर रहा था। ऑयल टू केमिकल जो बिजनेस है इनका, आ, वहाँ पर एक ट्रैक्शन जरूर देखने को मिला है। अदरवाइज टेक्निकल चार्ट पर अगर आप देखेंगे तो इस कंपनी के चार्ट में एक साइडवेज कंसोलिडेशन है, और कंसोलिडेशन अगर ब्रेक होता है तो मुझे लगता है कि तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये के मूवमेंट आ सकते हैं, जिसका कि वो बात कर रहे हैं कि उसी के आसपास सारे ब्रोकरेजेस हाउस के टारगेट आएंगे। तो हो सकता है कि टेक्निकल पे मुझे दिख रहा है, फंडामेंटली एज सच बहुत बड़े कोई ट्रिगर दिख नहीं रहे।
फंडामेंटली जो है कोई बहुत बड़े ट्रिगर दिखाई नहीं दे रहे हैं, ये संतोष जी का मानना है। तो फिलहाल बजिंग स्टॉक्स को अब यहीं पर समाप्त करते हैं।